दोस्तों, अगर आप भी भारतीय गेंदबाजों की शानदार गेंदबाजी देखकर खुश हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ यशस्वी जायसवाल ने की गेंदबाजी तो भारतीय महिला खिलाड़ियों की निकल गई हंसी, कह दिया कुछ ऐसा जिसे सुनकर आप भी रह जाएंगे दंग। जी हां दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे चौथे टेस्ट मैच के पहले दिन भारतीय गेंदबाजों की शानदार गेंदबाजी देखने को मिली है। इस बीच आज यशस्वी जायसवाल ने भी अच्छी गेंदबाजी कर सभी को प्रभावित किया, जिसको देखकर भारतीय महिला खिलाड़ियों का बयान सामने आया। इस दौरान स्मृति मंधाना, हरमनप्रीत कौर से लेकर मिताली राज, शेफाली वर्मा ने यशस्वी जायसवाल के साथ बाकी गेंदबाजों की तारीफ करते हुए एक ऐसा बयान दिया जिसको सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। तो आखिरकार भारतीय महिला खिलाड़ियों ने यशस्वी जायसवाल के साथ बाकी गेंदबाजों को लेकर क्या कहा ये तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है इंग्लैंड के खिलाफ आज के दिन किस गेंदबाज की गेंदबाजी सबसे बेहतरीन रही, कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच रांची के मैदान पर चौथा टेस्ट मैच खेला जा रहा है, जहां पर इस मैच में भारत ने टॉस हारकर पहले गेंदबाजी करते हुए इंग्लैंड को 90 ओवर में 302 रन 7 विकेट के नुकसान पर पहले दिन के खेल का समापन किया, जहां जो रूट 106 रन बनाकर नाबाद थे, तो वहीं भारतीय टीम की तरफ से आकाशदीप ने सर्वाधिक 3 विकेट लिए, वहीं मोहम्मद सिराज को 2 विकेट मिले। इसके अलावा रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन को एक एक विकेट मिला। इतना ही नहीं, यशस्वी जायसवाल को अंतिम ओवर में गेंदबाजी देकर कप्तान ने सभी को हैरान कर दिया था, जिसको देखकर भारतीय महिला खिलाड़ियों ने हैरान कर देने वाला रिएक्शन दिया, जिसमें स्मृति मंधाना ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम की तरफ से यशस्वी जायसवाल की गेंदबाजी को देखकर मैं काफी ज्यादा हैरान रह गई हूं। मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा था कि कप्तान रोहित शर्मा गेंदबाजी के लिए यशस्वी जायसवाल को गेंद दे सकते हैं। हालांकि उनका गेंदबाजी देना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने बेहतर गेंदबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया था उसको देखकर मैं काफी ज्यादा हैरान हूं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि यशस्वी जायसवाल की गेंदबाजी के अलावा बाकी गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया और ऐसे में भारतीय टीम के बेहतर प्रदर्शन को काफी ज्यादा खुश हूं मैं देखकर और चाहती हूं कि ऐसे ही आगे भी इनका प्रदर्शन देखने को मिले। तो वहीं शेफाली वर्मा ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम के लिए यशस्वी जायसवाल की गेंदबाजी को देखकर मैं काफी ज्यादा हैरान रह गई। मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि यशस्वी जायसवाल को अंतिम ओवर में गेंदबाजी करने के लिए बुला लिया गया था। हालांकि भारतीय टीम काफी ज्यादा फायदे में है और इस मैच के अंदर चल रही थी और काफी ज्यादा मजबूती के साथ वो आगे थे, इसी वजह से उनका गेंदबाजी के लिए बुलाया गया। लेकिन अगर भारतीय टीम कठिनाई के साथ मैच में पीछे चल रही होती तो शायद यशस्वी जायसवाल को गेंदबाजी के लिए नहीं बुलाया जाता। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के लिए जायसवाल की शानदार गेंदबाजी देखने के बाद मैं काफी ज्यादा खुश हूं। साथ में सभी गेंदबाजों के आज बेहतरीन प्रदर्शन को देखकर सच में अच्छा लग रहा है। तो वहीं हरमनप्रीत कौर ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम के लिए आकाश ने काफी ज्यादा अच्छी गेंदबाजी की और अपने पहले मैच में सभी को प्रभावित कर दिया है और बता दिया है कि ये खिलाड़ी आने वाले समय में भारतीय टीम को काफी ज्यादा मजबूती दिलाने वाला है। इसके अलावा भारतीय टीम के लिए मोहम्मद सिराज ने भी काफी ज्यादा बेहतर गेंदबाजी की और दो महत्वपूर्ण विकेट भी चटकाए, जिसके चलते भारत मैच के अंदर वापसी कर पाया था। इसके अलावा उन्होंने कहा कि यशस्वी जायसवाल बेशक मैच में विकेट नहीं ले पाए हैं, लेकिन जिस तरीके से उनका प्रदर्शन इस मैच के अंदर अंतिम ओवर में योगदान के साथ देखने को मिला, वो बताता है कि भारतीय टीम अब ऑलराउंडर विकल्प तलाश रही है। तो वहीं मिताली राज ने बयान देते हुए कहा कि इस मैच के अंदर आकाश ने काफी ज्यादा अच्छी गेंदबाजी कर इंग्लैंड के खतरनाक टॉप ऑर्डर को पूरी तरीके से समाप्त किया। साथ ही में सिराज ने दो महत्वपूर्ण विकेट निकाल दिए थे। इतना ही नहीं, रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन ने दो अनुभवी खिलाड़ियों को पवेलियन का रास्ता दिखाकर भारत के ऊपर से संकट हटाया। लेकिन जब अंतिम ओवर में गेंदबाजी के लिए यशस्वी जायसवाल को बुलाया गया तो मैं हैरान रह गई। इसके अलावा उन्होंने कहा कि यशस्वी जायसवाल को गेंदबाजी के लिए बुलाना ये बताता है कि भारतीय टीम अब एक ऑलराउंड विकल्प की तलाश कर रही है, जो मैच के अंदर तूफानी बल्लेबाजी के साथ शानदार गेंदबाजी भी करके दिखाए। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, इंग्लैंड के खिलाफ भारतीय टीम की शानदार गेंदबाजी के चलते भारतीय टीम को इस मैच के अंदर जीत मिल सकती है या नहीं, कमेंट में जरूर बताइए। और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।